कामयाबी के दरवाजे उन्हीं के लिए खुलते हैं जो उन्हें खटखटाने की ताकत रखते हैं। Hello friends, good morning, welcome back to another video. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, अपने स्टडी को मजे में कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे आज एक और दिन की शुरुआत हो चुकी है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमने 21 दिन स्टडी चैलेंज स्टार्ट किया है, जिसमें कि हमारा फर्स्ट टारगेट यही है कि सुबह का 3 बजे उठने का। तो फ्रेंड्स, हमारा टारगेट कंप्लीट हुआ है, हम 3 बजे उठ चुके हैं। उठने के साथ सबसे पहले अपनी आंखों को थोड़ा सा रिलैक्स देंगे, देन उसके बाद अपना स्टडी रूटीन स्टार्ट करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले हम अपने बेड को थोड़ा सा बना देते हैं, थोड़ा सा ठीक कर देते हैं, जिससे कि मैसी मैसी ना लगे। और उसके बाद हम चलते हैं बाहर। बाहर जाने के बाद सबसे पहले मैंने बाहर का थोड़ा सा नज़ारा देखा, बिल्कुल अंधेरा था और सन्नाटा पड़ा हुआ था एकदम से। उसके बाद सबसे पहले हमने पेस्ट वगैरह किया, माउथ वॉश वगैरह किया, फेस वॉश किया। देन उसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पर अंदर रूम में। और आप लोगों को पता है कि फ्रेंड्स, हल्की हल्की सी सर्दी जैसा महसूस होने लगा है तभी, और 2 दिन से बारिश हो रही है जिसकी वजह से थोड़ी सी ठंडी हवा चल रही है, जिसकी वजह से मैंने पंखा बंद करा हुआ है अभी। और फ्रेंड्स, एक चीज़ और आप लोगों से कहना चाहूँगी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कि जो लोग भी मेरे साथ super TET की प्रिपरेशन करना चाहते हैं या फिर किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप लोग मेरे साथ कंटिन्यू कर सकते हैं और अपने अपने एग्ज़ाम का सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हैं। वैसे मैं बताऊँ कि बेसिकली मैं टीचिंग एग्ज़ाम और super TET की प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो फ्रेंड, जो लोग भी न्यू हैं मेरे साथ, अगर आप लोग प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंचता रहे। तो फ्रेंड्स, अब मैं आ गई हूं अंदर रूम में और अब करते हैं अपने स्टडी का फर्स्ट स्लॉट को स्टार्ट, जिसमें कि सबसे पहले अपने अस्त्र शस्त्र, जिन जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत है उन सारी चीज़ों को हम अपने पास में रख लेंगे। सबसे पहले हम एक फ़ोन को लेंगे, जिससे कि मैं ऑनलाइन क्लास लेती हूँ, उस फ़ोन को मैंने साथ में लिया हुआ है, अपनी ऐनक, अपना चश्मा, जिसके बिना हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं, और साथ ही साथ में पेन। और आप लोग देख रहे होंगे कि मैंने बेड के सिरहाने पर ही अपनी नोटबुक वगैरह रख रखी है। काफ़ी लोग कह रहे होंगे यहाँ क्यों रख रखी है, तो मैं बताऊँ कि मेरा ना मतलब कि मोस्टली मैं यहीं बैठ करके पढ़ती हूँ। बोलते हैं ना एक एक अपना अड्डा होता है, तो बस वही है, यहीं मैं सोती हूँ, यहीं मैं पढ़ती हूँ। मेरा ज़्यादा मोस्टली टाइम जो है वो यहीं पर बीतता है, तो इस वजह से ना मैं पढ़ती हूँ तो यहीं पर रख देती हूँ। और ज़्यादा कोई है नहीं घर में कि बच्चे वगैरह हों जो कि गिरा देंगे या फिर फाड़ देंगे, तो उसका भी कोई डर नहीं है, तो यहाँ एकदम से रखी रहती हैं, तो इस वजह से कोई दिक्कत नहीं है। स्टडी टेबल है लेकिन ना वो थोड़ी सी ऊंची पड़ती है, जिसकी वजह से ना वहाँ मैं ज़्यादा अच्छे से कंफर्टेबल होकर के नहीं पढ़ सकती हूँ।
और इस यहाँ अच्छा से मुझे कंफर्टेबली लगता है, तो इस वजह से मैंने यहीं पर अपना अड्डा बना रखा है। उसके बाद फ्रेंड्स सबसे पहले मैंने रिवीजन किया था आधे घंटे का और उसके बाद मैं यहाँ क्लास ले रही हूँ और जो कि मॉर्निंग का जो फर्स्ट स्लॉट रहता है वो उसमें मैं हिंदी की क्लास लेती हूँ और जो कि मैंने एक क्लास आज ली थी और जो कि मेरी एक घंटे की कंप्लीट हुई थी। Then उसके बाद मेरे पास जो बैच है super TET का, वहाँ से मैं एक क्लास सीडीपी की लूँगी और जो कि मेरी सवा घंटे की लगभग लगभग क्लास हुई थी, क्योंकि हम लोग वीडियो अपने नोट्स भी बनाते हैं जिसमें कि थोड़ा सा टाइम चला जाता है। वैसे क्या है कि आरपी सर जब पढ़ाते हैं ना तो वो बोल बोल कर नोट डाउन करते हैं वाइट बोर्ड पर, तो हम साथ के साथ में नोट्स बनाते जाते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें जब वो समझाते हैं तो वहाँ पर हमें थोड़ा रुकना पड़ता है, तो इस तरीके से थोड़ा सा टाइम चला जाता है, बट कोई बात नहीं है। और फ्रेंड्स एक चीज़ और, जो लोग भी इतने टाइम से वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे थे कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती आए, प्राथमिक शिक्षक भर्ती आए, तो एक बहुत ही अच्छा सा मौका हम लोगों के लिए है कि mptet के फॉर्म आ चुके हैं, mptet का नोटिफिकेशन आ चुका है, आप सब लोगों ने देख लिया होगा। और जो लोग भी वहाँ पर इंटरेस्टेड हैं mptet के लिए तो आप सब लोग अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा मौका है। जो लोग बिहार जाना पसंद नहीं करते हैं वो एमपी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आज के ब्लॉग में आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने घर का जो भी काम रहता है, बेसिकली क्लीनिंग वगैरह, झाड़ू पोंछा, बर्तन और खाना वगैरह, वो इस वीडियो में मैंने बहुत कम दिखाया है। ये मानिएगा कि मैंने दिखाया ही नहीं है, because क्योंकि काफ़ी सारे लोग हैं जो कि बोलते हैं कि आप काम की चीज़ें नहीं बताती हैं, आप फालतू की चीज़ें ज़्यादा बताती हैं, तो इस वजह से मैंने सोचा है कि अब से हम इस चैनल पर सिर्फ और सिर्फ स्टडी से रिलेटेड ही बात करा करेंगे। जैसे कि मैं कितना आवर्स की पढ़ रही हूँ, कौन कौन से मेरा स्लॉट हो रहे हैं, वो सारी चीज़ें, और जो भी घर के काम रहते हैं। अगर आप लोग देखना चाहते हैं मेरा पूरा रूटीन कि मैं घर के मतलब कि स्टडी के साथ साथ कितने घंटे मैं काम भी करती हूँ, ऐसा नहीं है कि मेरे पास कुछ काम ही नहीं है। और मैं तो कहूँगी कि जो लोग जॉइंट फैमिली में रहते हैं या फिर थोड़ी बड़ी फैमिली रहती है तो उनका क्या है, काम डिवाइड हो जाता है कि कुछ काम छोटी बहन ने कर लिया, कुछ काम बड़ी बहन ने कर लिया, या फिर जो लोग मैरिड होते हैं तो देवरानी ने कर लिया, जेठानी ने कर लिया, मतलब ऐसा भी थोड़ा काम भी तो डिवाइड हो जाता है। जब काम ज़्यादा होता है तो डिवाइड भी तो हो जाता है। लेकिन मेरे साथ क्या है, मैं अकेली पड़ जाती हूँ ना, तो मेरी कोई सिस्टर है ना ही भाभी है कुछ कि मेरा काम डिवाइड हो जाएगा। मुझे तो, और मम्मी है वो भी वर्किंग है, तो क्या है मुझे काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, घर का पूरा काम मेरे ऊपर आ जाता है। जैसे बोलते हैं ना एक हाउस वाइफ के ऊपर पूरा घर की जिम्मेवारी होती है, बस सेम वही चीज़ मेरे साथ है। तो मैं भी पूरे घर का काम कंप्लीट करती हूँ, then उसके बाद अपने लिए आठ से नौ घंटे जो स्टडी का निकालती हूँ, तो पूरे घर के काम जैसे कि उसमें झाड़ू भी हो गया, पोंछा भी हो गया, खाना भी हो गया, बर्तन भी हो गए, है ना, और कपड़े भी हो गए, साथ साथ में घर की क्लीनिंग हो गई, जो एक्स्ट्रा क्लीनिंग होती है, बेडशीट वगैरह सब कुछ, डोर मैट अगर क्लीन करने हैं तो वो भी हमें ही करने हैं, और कर्टेंस अगर साफ़ करने हैं वो भी हमें ही करने हैं।
इतना ही नहीं बल्कि अगर कभी कभी जैसे कि दूध घी वगैरह निकालना होता है वो भी हमें ही करना होता है। मतलब बहुत सारे अब घर में रह कर के आप अगर स्टडी कर रहे हो तो बहुत सारे काम रहते हैं, तो वो सारे काम मैं कंप्लीट करती हूँ, उसके बाद अपने लिए स्टडी के लिए टाइम निकालती हूँ। तो अगर वो सारा भी अगर आप रूटीन देखना चाहते हैं तो आपको मेरे दूसरे वाले चैनल पर देखने को मिलेगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दूंगी, आप वहां जा कर के देख सकते हैं, जिसका नाम है सुचित्रा रसोई। मैं बहुत जल्दी उस चैनल का नाम भी चेंज कर दूंगी, लेकिन अभी सुचित्रा रसोई करके जो मेरा पहले का चैनल था जिस पे मैंने बहुत टाइम से वीडियो भी अपलोड नहीं की थी, लेकिन आज से मैं उस पर अपलोड करूंगी, मैंने ये सोच रखा है। और आप लोग भी बताना कि क्या ठीक रहेगा कि उस वाले चैनल पे अपना पूरा घर का जो भी काम है उस वाले चैनल पे डालूं या इसी में पूरा दिन का रूटीन दिखाऊं। मतलब कि जिस तरीके के कमेंट होंगे आप लोग जैसा चाहेंगे मैं वैसा ही करूंगी। आप लोगों के कमेंट पर कमेंट को देखते हुए ही मैंने अलग अलग चीज़ें डिवाइड की हैं। अगर आप लोग एक ही चैनल पे इसी वाले पे अगर करना चाहें देखना चाहेंगे तो मैं इसी वाले पे कंटिन्यू रखूंगी, फिर मैं अलग अलग डिवाइड नहीं करूंगी, क्योंकि मुझे भी थोड़ी सी दिक्कत तो होगी, क्योंकि दो दो चैनल के लिए वीडियो अलग से एडिट करना। इसमें क्या रहेगा, बस इसमें सारी चीज़ें डालो और मतलब कि स्पीड बढ़ाओ और हो गया सब कुछ, तो वो सारी चीज़ें रहती हैं। तो आप लोग सजेस्ट करना, ठीक है, जिससे कि मुझे भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, मैं दिन का भी मेरा स्लॉट कंप्लीट हो गया ये सारी बातें बताने में, और आज का ये वीडियो में ये चीज़ें गई हैं क्योंकि आज से ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी तो नेक्स्ट वीडियो पूरी प्रॉपरली स्टडी की रहेगी। और फ्रेंड, जो लोग अपन लोग super TET का इंतजार कर रहे थे तो आप लोगों को पता होगा super TET के लिए भी बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज़ निकल करके आ रही हैं और काम भी बहुत स्पीड से बढ़ चुका है। आप लोग देख सकते हैं कि जैसे पोर्टल बनना था, वेबसाइट वगैरह वो भी बन गई, अध्यक्ष भी नियुक्त हो गए। अब आप लोगों को पता है कि अध्यक्ष नियुक्त होने में इन्होंने एक साल लिया। अगर वेबसाइट भी अगर ये बनाने में अगर टाइम लेते तो आराम से टाइम ले सकते थे, इतना जल्दी नहीं करते। लेकिन आप लोग देख रहे हैं कि सारी चीज़ें बहुत पॉजिटिव पॉजिटिव और बहुत स्पीड से हो रही हैं। और जैसे कि एलटी ग्रेड वगैरह की वैकेंसी के जो पद वगैरह हैं वो भी उन्होंने डिक्लेयर कर दिए हैं। तो इस चीज़ से ये है कि हाँ, super TET हमें बहुत जल्दी देखने को मिलेगा, लेकिन ये नहीं पता है कि कब तक और कितने पदों पर देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, ये बात क्लियर है कि super TET हमें देखने को मिलेगा और उससे पहले पहले यूपी टेट जरूर से होगा, ये चीज़ क्लियर है। क्योंकि super TET के बाद यूपी टेट होना उसका फिर कोई मतलब नहीं बनता है, है ना। तो यूपी टेट के बाद super TET होगा, ये चीज़ फाइनल है। तो फ्रेंड्स, अभी हो रहा था शाम का टाइम और यहाँ बैठ गई हूँ मैं math की प्रैक्टिस करने के लिए, जो कि मैं कर रही हूँ पवन सर से। और पवन सर डेली शाम को पाँच बजे प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं और टॉपिक वाइज हो रहा है वहाँ पर, और तेईस क्लासेस अब तक कंप्लीट हो चुकी हैं। अगर आप लोग भी करना चाहते हैं तो वहाँ से कर सकते हैं। इसी के साथ आज के ब्लॉग को एंड कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आज का ब्लॉग आप लोग को पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़।